Drishti ias के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आगामी प्रारंभिक परीक्षा को देखते हुए Drishti IAS यूट्यूब चैनल पर आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 को चार भागों में प्रस्तुत किया जा रहा है। इसके चौथे भाग को आज ऑडियो आर्टिकल में प्रस्तुत किया जा रहा है। हमें विश्वास है कि यह पहल आपकी सटीक तैयारी में महत्वपूर्ण साबित होगी। आर्थिक सर्वेक्षण के विस्तृत अध्ययन के लिए आप दृष्टि पब्लिकेशंस की किताब आर्थिक परिदृश्य 2018 का अध्ययन कर सकते हैं। यह किताब सभी बुक स्टॉल्स पर उपलब्ध है। तो आइए आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 भाग चार की शुरुआत करते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया है कि सरकार ने किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए कृषि क्षेत्र के लिए बीस हजार तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए का अनुमोदन किया है, जिससे किसान उधारी के चंगुल से बच सकें। सरकार के इस कदम से छोटे तथा मझोले किसानों के हितों का लाभ होगा और कृषि क्षेत्र में उच्च उत्पादकता तथा कुल उत्पादन में वृद्धि होगी। सरकार ने अपने इस कदम को और भी प्रभावी बनाते हुए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को संचालित किया है। इसी तरह किसानों को उनके उत्पादन की वाजिब कीमत दिलाने के लिए सरकार ने ई नाम यानी इलेक्ट्रॉनिक राष्ट्रीय कृषि बाजार की व्यवस्था की है। आर्थिक सर्वेक्षण के मुताबिक सरकार 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करना चाहती है। इसके लिए बीज से लेकर बाजार तक सरकार ने तमाम तरह की पहल की है, मसलन सॉयल हेल्थ कार्ड, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना इत्यादि। गौरतलब है कि विश्व बैंक के एक अनुमान के अनुसार भारत की आधी आबादी 2050 तक शहरी हो जाएगी और ऐसा भी अनुमान व्यक्त किया गया है कि 2050 तक कृषि के कुल श्रम बल में श्रमिकों का प्रतिशत कम हो जाएगा। इसलिए देश में कृषि यंत्रों को बढ़ाने की जरूरत है। अब बात करते हैं निवेश और बचत की, जिसमें गिरावट और सुधार की स्थिति जारी है। 2000 से 2010 के बीच भारत में निवेश और बचत की दर बहुत ऊंचे स्तर तक पहुंच गई थी, लेकिन इसमें धीरे-धीरे गिरावट आने लगी और आज भी यह गिरावट की प्रक्रिया जारी है। अब सवाल बनता है कि निवेश और बचत से अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो आपको बताएं कि निवेश में गिरावट से विकास की प्रक्रिया में भी गिरावट आने लगती है और निवेश में वृद्धि से विकास प्रक्रिया में भी वृद्धि होती है, लेकिन यह बचत को प्रभावित करे यह जरूरी नहीं है। देश के विकास पर गिरावट का प्रभाव लंबे समय तक न रहे, इसे रोकने के लिए निवेश की स्थिति में सुधार की जरूरत है। अब बात करते हैं मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता की, आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया कि वर्ष 2017-18 के दौरान जनवरी तक मौद्रिक नीति स्थिर बनी रही, जिसमें अगस्त में केवल एक पॉलिसी दर में कटौती की गई। समय बीतने के साथ साथ नोटबंदी के प्रभाव में कमी आने लगी और धीरे धीरे मुद्रा का प्रवाह भी तेज हो गया। हालाँकि औद्योगिक क्षेत्र को दिए जाने वाले ऋणों में मंदी व्याप्त रही। इसी तरह सरकार की 10 वर्षीय सरकारी प्रतिभूतियों में सितंबर 2017 से स्थिरता आ गई है। 2017-18 में इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी जैसी समस्याओं से निपटने के लिए एक तंत्र बनाया गया है, जिसे इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी कोड यानी आईबीसी तंत्र कहा जाता है। बैंकिंग क्षेत्र में नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी एनपीए की समस्या से निपटने के लिए भी आईबीसी तंत्र का सक्रिय प्रयोग किया जा रहा है। अब देखते हैं सामाजिक अवसंरचना, रोजगार और मानव विकास की स्थिति कैसी है। भारत में समावेशी और सतत विकास लाने के लिए सामाजिक अवसंरचना जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य और सामाजिक सुरक्षा को भारत सरकार द्वारा सर्वोच्च प्राथमिकता प्रदान की जा रही है। इसी तरह एक ओर जहां सरकार द्वारा मानव संसाधन पर व्यय बढ़ाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ कई योजनाओं का विलय कर कार्यक्षमता को बढ़ाने के उपाय भी किए जा रहे हैं। इस तरह सरकार द्वारा जनता को रोजगार प्रदान करने के लिए श्रम सुधार के अनेक उपाय लागू किए जा रहे हैं। इन उपायों में शिक्षा, कौशल विकास, रोजगार में जेंडर गैप को कम करना तथा समाज में व्याप्त विषमता को दूर करना इत्यादि सरकार के लक्ष्य रहे हैं। आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया कि राष्ट्र का स्वास्थ्य स्वच्छ पेयजल, स्वच्छता और जीवन के अनुकूल वातावरण में मजबूती से जुड़ा हुआ है। स्वस्थ जीवन में स्वच्छता की भूमिका को ध्यान में रखते हुए 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत की गई थी। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय के एक सर्वेक्षण के मुताबिक अक्टूबर 2014 में ग्रामीण क्षेत्रों में खुले में शौच करने वाले लोगों की संख्या लगभग 55 करोड़ थी, जो काफी तेजी से घटकर जनवरी 2018 तक 25 करोड़ हो गई है। देश में आठ राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों को पूर्णतः खुले में शौच से मुक्त घोषित किया जा चुका है। राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय यानी नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस और भारतीय गुणवत्ता परिषद यानी क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा किए गए सर्वेक्षण में 2016 के मुकाबले 2017 में 90 प्रतिशत से ज्यादा लोग शौचालयों का प्रयोग कर रहे थे। आर्थिक सर्वेक्षण में यह भी बताया गया कि ग्रामीण क्षेत्रों में खुले में शौच जाने वाले व्यक्तियों की संख्या में तेजी से कमी आ रही है। अब बात करते हैं सतत विकास लक्ष्य तीन की। आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया कि एसडीजी तीन में सभी आयु के लोगों के लिए स्वस्थ जीवन प्रदान करना मुख्य लक्ष्य है। इस कार्यक्रम में जो लक्ष्य तय किए गए हैं, वे राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 के अनुरूप हैं। इस कार्यक्रम से स्वास्थ्य सेवा प्रणाली को मजबूत करने और सार्वजनिक स्वास्थ्य कवरेज को प्राप्त करने में सहायता मिलेगी।
आर्थिक सर्वेक्षण में 1990 से 2016 के दौरान देश में संक्रामक रोगों और गैर संक्रामक रोगों में आए बदलाव पर ध्यान दिया गया है। यहाँ इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि 2016 देश के लिए स्वास्थ्य दृष्टि से ज्यादा समस्या वाला वर्ष रहा है, जहां बाल एवं मातृत्व कुपोषण सबसे ज्यादा चुनौतीपूर्ण व जोखिम भरा कारक रहा है। इसी तरह अन्य चुनौतीपूर्ण कारकों में वायु प्रदूषण, भोजन की समस्या, उच्च रक्तचाप तथा डायबिटीज इत्यादि प्रमुख हैं। गौरतलब है कि आर्थिक सर्वेक्षण में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 पर गौर किया गया है, जिसमें राज्यों द्वारा स्वास्थ्य क्षेत्र में होने वाले खर्च को 2020 तक 8% से अधिक बढ़ाए जाने की सिफारिश की गई है। आर्थिक सर्वेक्षण में India health of the nations states 2017 की रिपोर्ट की तरफ ध्यान दिया गया है, जो 1990 से 2016 तक देश के सभी राज्यों में बीमारी संबंधी कारकों के वितरण से संबंधित निष्कर्ष को उपलब्ध कराता है। अशक्तता समायोजित जीवन वर्षों यानी DALY की संकल्पना रोगों का दबाव और जोखिम कारकों का विश्लेषण करने के लिए एक ढांचे को उपलब्ध कराती है। यहाँ DALY का अर्थ किसी व्यक्ति की समय पूर्व मृत्यु तथा अशक्तता के कारण नष्ट हुए उत्पादनकारी जीवन के वर्षों के योग से है। आर्थिक सर्वेक्षण में इस बात पर भी बल दिया गया है कि देश के लोगों के स्वास्थ्य स्थिति में काफी सुधार आया है। 1990 से 2015 की अवधि के दौरान जीवन प्रत्याशा 10 वर्ष अधिक बढ़ गई है। फिर भी सर्वेक्षण में इस बात पर चिंता व्यक्त की गई है कि विभिन्न शहरों में रोग निदान संबंधी जांचों के खर्च अधिक होने के कारण लोगों की जेब पर अतिरिक्त दबाव पड़ता है, जिसे सरकार द्वारा कम करने की जरूरत है। अब बात करते हैं सतत विकास लक्ष्य चार की। भारत सरकार समाज के सभी वर्गों के छात्रों के लिए समावेशी और गुणवत्तायुक्त शिक्षा सुनिश्चित करने के मामले में 2030 तक सतत विकास लक्ष्य चार यानी एस डी जी फोर प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। प्रारंभिक शिक्षा के विस्तृत लक्ष्य को प्राप्त करने के उद्देश्य से 2010 में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 को लाया गया। यह अधिनियम 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करता है। इसी तरह आर्थिक सर्वेक्षण में स्टूडेंट और क्लासरूम के अनुपात का जिक्र किया गया है, जिसमें बताया गया है कि एक आदर्श क्लासरूम का आकार 30 छात्रों के बैठने लायक होना चाहिए। हालांकि इस स्थिति में लगभग सभी राज्यों में सुधार हुआ है। इसी तरह अगर हम स्टूडेंट और टीचर के अनुपात की बात करें तो यहाँ प्राथमिक विद्यालयों और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में यह अनुपात क्रमशः तीस अनुपात एक और पैंतीस अनुपात एक होना चाहिए।
गौरतलब है कि आर्थिक सर्वेक्षण में लैंगिक समानता सूचकांक की बात की गई है। यह सूचकांक विद्यालयी शिक्षा में शैक्षिक अवसरों को प्राप्त करने में बालिकाओं के साथ हो रहे भेदभाव को दर्शाता है। इसमें बताया गया है कि उच्च शिक्षा में भी लैंगिक विषमताएं अभी भी बनी हुई हैं, जिसके लिए सरकार उच्च शिक्षा में बालिकाओं के प्रवेश को सुधारने का प्रयास कर रही है। सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजना से प्राथमिक और माध्यमिक स्तर के प्रवेश में पर्याप्त सुधार हुआ है। अगर हम महिलाओं के राजनीतिक सशक्तिकरण की बात करें तो संसद सहित अन्य सार्वजनिक मंचों पर महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ा है, जो महिलाओं के सशक्तिकरण की ओर संकेत करता है। विमेन इन पॉलिटिक्स 2017 नाम की एक रिपोर्ट के अनुसार देश में लोकसभा में चौंसठ और राज्यसभा में 27 महिला सदस्य थीं। इसी तरह अक्टूबर 2016 की स्थिति के अनुसार देश में कुल इकतालीस सौ अठारह विधानसभा सदस्यों में से केवल 9 प्रतिशत महिलाएं थीं। राज्य विधानसभाओं में महिलाओं की राज्यवार स्थिति की बात करें तो 14 प्रतिशत के साथ बिहार, हरियाणा और राजस्थान पहले स्थान पर थे। मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल 13 प्रतिशत के साथ दूसरे स्थान पर तथा 12 प्रतिशत के साथ पंजाब तीसरे स्थान पर था। गौरतलब है कि भारत में वर्ष 2010 से 2017 के बीच निचले सदन में महिलाओं की भागीदारी एक प्रतिशत बढ़ी है। रवांडा जैसे विकासशील देश में एक तरफ जहां वर्ष 2017 में संसद में 60 प्रतिशत महिला प्रतिनिधि हैं, वहीं दूसरी तरफ मिस्र, भारत, ब्राजील, मलेशिया, जापान, श्रीलंका और थाईलैंड में संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व 15 प्रतिशत है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सवाल है, आर्थिक सर्वेक्षण में एक ओर जहां किसानों के हितों, निवेश और बचत तथा मौद्रिक प्रबंधन के बीच समन्वय साधने की कोशिश की गई है, तो वहीं दूसरी ओर सामाजिक अवसंरचना, रोजगार, मानव विकास के साथ साथ सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास भी किया गया है। सरकार द्वारा किए जा रहे इन प्रयासों का मूल्यांकन कीजिए।